तो जब भी हम चैट करते हैं, किसी को ईमेल भेजते हैं, तो कभी आपने रुक के ये सोचा है कि एक मैसेज जो आपके डिवाइस से निकला वो और कितने डिवाइस से होके गुजरता है? ऑफ कोर्स एक आपका डिवाइस और एक आपने जिसको मैसेज भेजा है उनके डिवाइस में वो मैसेज जाएगा, लेकिन रास्ते में और कितने डिवाइसेज यूज़ होते हैं वो आपको नहीं पता। तो दो मशीन के बीच में कम्युनिकेशन के लिए डजन्स ऑफ कंप्यूटर यूज होते हैं। अगर आप एक डेफिनेशन से देखो तो दुनिया के सारे कंप्यूटर्स को जोड़ दो तो इंटरनेट बन जाता है, पर इतने सारे कंप्यूटर्स कैसे जुड़ जाते हैं और ये नेटवर्क बनता कैसे है, जानेंगे इस वीडियो में। So hello everyone and welcome to Apna College. और आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि है how does internet works. क्योंकि आज के ज़माने में इंटरनेट के बिना रहना is close to impossible. सोच कर देखो यार, एक दिन बिना इंटरनेट के कैसा होगा जब आप बिना यूट्यूब और इंस्टा के या ये जो इतनी सारी सर्विसेज है हमारी वो सब बंद हो जाएगी। और अभी तो यार पेंडेमिक चल रहा है, तो ऐसे में यार हमारी जितनी भी क्लासेस है वो भी ऑनलाइन है, तो हमारी इंटरनेट पे डिपेंडेंसी बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी है। बट क्या आपको पता है कि इंटरनेट कैसे काम करता है? तो चलिए जानते हैं। तो इंटरनेट का मतलब है interconnected networks of computer around the world. आसान शब्दों में बोले तो बहुत सारे कंप्यूटर्स जो कि एक दूसरे से जुड़े हैं पूरी दुनिया भर में। और अब ये कंप्यूटर्स का नेटवर्क बनता कैसे है? तो दो कंप्यूटर्स को आपस में एक दूसरे से कम्युनिकेट करने के लिए हमें उन्हें लिंक करना होता है। अब इन कंप्यूटर्स को या हम वायर की मदद से जोड़ सकते हैं या फिर आप वायरलेसली जोड़ सकते हो, दो ही तरीके हो सकते हैं। लेकिन इतने सारे कंप्यूटर्स को अगर हम वायर्स की मदद से जोड़ेंगे तो वो चीज़ बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। मान लो हमें 10 कंप्यूटर्स कनेक्ट करने हैं तो हमें 45 केबल्स चाहिएगी, 9 cable per computer, which is a lot यार। तो इस कम्प्लेक्सिटी को दूर करने के लिए हम यूज करते हैं राउटर्स का। और राउटर is like छोटू सा कंप्यूटर जिसका सिर्फ एक काम है, जैसे कि रेलवे स्टेशन का सिग्नल are नहीं होता जो कि ट्रेन को सिग्नल देता है कि आगे जाना है या नहीं जाना है, हरी बत्ती लाल बत्ती, वो चीज़। अब राउटर का भी सिमिलर काम है, वो एक मैसेज का ध्यान रखता है कि वो जिस डायरेक्शन में जाना चाहिए वो उसी डायरेक्शन में जाएगा और जिस डिवाइस तक उसे पहुंचना है वो राउटर ध्यान रखेगा कि वो उधर तक ही जाए, वो किसी और डिवाइसेस में नहीं राउट होएगा। लेकिन 10 कंप्यूटर्स तक आप राउटर्स रख सकते हो, बट उससे भी ज़्यादा अगर हमारे कंप्यूटर्स हो, जैसे कि मान लो अगर हम इंटरनेट की बात करें तो यहाँ thousand hundred millions of computers है, तो इनको कनेक्ट करने के लिए आप एक राउटर से काम नहीं चला सकते हो। बट जैसा कि मैंने कहा कि router is just like a computer, तो आप एक राउटर को दूसरे राउटर से कनेक्ट कर सकते हो और फिर हम इनफाइनाइट कनेक्शंस कर सकते हैं, क्योंकि आप एक राउटर को दूसरे से और दूसरे को अनलिमिटेड राउटर से कनेक्ट करके एक बहुत ही विशाल नेटवर्क बना सकते हो। और ये नेटवर्क काफ़ी क्लोज है हमारे इंटरनेट से, बट यहाँ भी हम एक चीज़ मिस कर रहे हैं।
कि ये राउटर हमारा है तो ये नेटवर्क भी सिर्फ हम तक ही सीमित रहेगा। अगर इस नेटवर्क को अगर हमको दूसरों तक पहुंचाना है तो हमें एक बहुत अच्छा केबल्स का इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, जैसे हमारे इलेक्ट्रिसिटी या टेलीफोन्स के लिए। पर ख़ास बात यह है कि हम ये जो टेलीफोन की लाइंस है उनको यूज़ करके इंटरनेट पहुंचा सकते हैं और उसके लिए हमें एक मॉडेम का यूज़ करना होता है जो कि एक टेलीफोन के एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है। पर क्या सिर्फ फ़ोन लाइन को कंप्यूटर में लगाने से इंटरनेट चल जाता है? तो जवाब है नहीं। हमें इंटरनेट से जुड़ने के लिए आईएसपी की मदद लेनी होती है। आईएसपी का मतलब है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, और नाम से पता लग रहा है कि ये एक ऐसी कंपनी है जो हमें इंटरनेट की सर्विस प्रोवाइड करेगी। एग्जाम्पल के लिए आप ले सकते हो जैसे कि B S N L, Jio, Airtel, ये सारी एक आईएसपी है। यानी इनके पास एक ऐसा राउटर है जो दूसरे आईएसपीज़ के राउटर से कनेक्टेड है और वो पूरी दुनिया में ऐसे अलग-अलग आईएसपी के राउटर से कनेक्टेड है, जो कि एक बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर बन के इंटरनेट बन जाता है। लेकिन अब भी एक बहुत बड़ा सवाल आता है कि मान लो आप ये जो यूट्यूब चला रहे हो तो इसका डेटा आ कहाँ से रहा है? तो ये वीडियो हमने यूट्यूब पर अपलोड करी थी और जैसे ही हमने इसको यूट्यूब पे अपलोड किया तो ये किसी डेटा सेंटर में जाके स्टोर हो गई। अब ये डेटा सेंटर कहाँ है? तो बेसिकली यार यूट्यूब के तो बहुत सारे डेटा सेंटर है, पर अभी हम एग्जांपल लेते हैं कि हमारा डेटा सेंटर है मान लो मुंबई के अंदर। तो मुंबई के अंदर किसी सर्वर में हमारा ये जो डेटा है वो जाके स्टोर हो चुका है और ये सर्वर किसी डेटा सेंटर में पड़ा होगा और वो जो डेटा सेंटर है वो कनेक्टेड होगा किसी ना किसी आईएसपी के साथ में, ठीक है। तो जब भी आप यूट्यूब के उस सर्वर को कॉल करोगे तो जैसे ही आप अपने ब्राउज़र में ये यूआरएल लिखोगे तो आपका ब्राउज़र डीएनएस में ढूंढेगा कि ये जो यूआरएल है उसका आईपी एड्रेस क्या है। और डीएनएस यार एक फ़ोन बुक की तरह होती है जिसके अंदर आपको सारे यूआरएल के आईपी एड्रेसेस मिल रहे होंगे। अब जैसे एक बार ये आईपी एड्रेस आ गया तो आपका ब्राउज़र उस वेब सर्वर तक एक कनेक्शन बनाएगा और जैसे ही उस सर्वर से कुछ रिस्पॉन्स आता है तो मतलब हम कनेक्टेड हैं। और एक बार जैसे ही आपका ये कनेक्शन बन जाता है फिर YouTube पे आप कोई भी वीडियो सर्फ कर सकते हो। लेकिन जब भी हम किसी वेबसाइट से कुछ रिक्वेस्ट करते हैं तो उसके लिए एक सेट ऑफ रूल को इसको फॉलो करना पड़ता है। तो TCP/IP हमारा एक प्रोटोकॉल है जो कि यहाँ पे फॉलो हो रहा होता है जब भी हम कुछ रिक्वेस्ट करते हैं किसी वेबसाइट पे। और अगर आपको TCP/IP और HTTP protocol के बारे में नहीं पता तो अलग से मैं उसके ऊपर वीडियो आपको बना दूंगा और अच्छे से वो भी हम एक्सप्लेन कर लेंगे, ठीक है ना। अभी के लिए आप इतना समझ सकते हो कि हर रिक्वेस्ट जो कि हमारा ब्राउज़र एक सर्वर तक भेजता है उसका जो रिस्पॉन्स है वो छोटे-छोटे टुकड़ों में चॉप होके यहाँ पे हमारे पास आ रहा होगा, वो पूरी एक फॉर्म में कभी नहीं होता है। जैसे कि मान लो आप एक वीडियो देख रहे हो तो वीडियो के अंदर क्या होता है ना, बहुत सारी फ्रेम्स होती है तो वो सारी फ्रेम्स एक एक छोटे छोटे पैकेट्स ऑफ डेटा के अंदर यहाँ पे बाइनरी बिट्स ऑफ डेटा हमारा वेब सर्वर से आ रहा होगा। अब बाद में ये जो पैकेट है पूरा डेटा का वो एक साथ जब आ जाता है तो फिर से वो रीअसेंबल होके हमारे कंप्यूटर में हमें दिखने लग जाता है। अब ये कैसे होता है तो बेसिकली यार हर पैकेट को ये पता होता है कि उसको किस आईपी एड्रेस पे जाना है और किन अदर पैकेट्स के साथ में जुड़ना है। अब फिर से उस एग्जाम्पल को देखते हैं तो जैसे ही आप किसी वीडियो को रिक्वेस्ट करोगे यूट्यूब पर तो सबसे पहले तो आपकी वो जो रिक्वेस्ट है वो चॉप होके कुछ पैकेट्स में बट जाएगी और वो पैकेट्स इन इंटरनेट की केबल्स के थ्रू होके उस वेब सर्वर तक पहुंच जाएंगे। अब वेब सर्वर वहाँ पे अपनी प्रोसेसिंग करेगा और उस वीडियो को ढूंढेगा, क्योंकि यार यूट्यूब बहुत बड़ा है और इनके डेटा सेंटर में वो वाली फाइल कहाँ है ये ढूंढना भी एक टास्क है, लेकिन ये सारी चीज़ें मिली सेकेंड्स में हो जाती है। और जैसे ही आपकी वो फाइल मिल जाएगी वो फिर से वेब सर्वर से एक रेस्पॉन्स के रूप में आप तक पहुंचेगी और इसके लिए भी फिर से वो जो रेस्पॉन्स है वो कुछ पैकेट्स में बढ़ जाएगा और फिर अलग-अलग तरीकों से वो पैकेट्स आप तक आएंगे। तो सबसे पहले एच टी एम एल, फिर सी एस एस, जावास्क्रिप्ट और उसके बाद में आपकी वीडियो है तो वो वीडियो लोड होना शुरू हो जाएगी और आपकी स्क्रीन पे आपको दिखेगी। तो कुछ इस तरह से इंटरनेट पे चीज़ें काम करती है। तो मैंने आपको इस वीडियो में समझा दिया कि कैसे इंटरनेट काम करता है। अब अगर आपको ऐसा कंटेंट पसंद आ रहा है तो फटाफट से लाइक कर दीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में, ताकि वो भी इस शानदार सी नॉलेज का फायदा उठाए। तो बस यार इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए see ya, have a great day and I will catch you up in the next one.